पैसा जब इनसान के पास आ जाता है तो इनसान भूल जाता है कि वो कौन है और जब पैसा उसके पास से चला जाता है तो दुनिया भूल जाती है कि वो कौन है पैसा बड़े कमाल की चीज़े बहुत कुछ होता है लेकिन सब कुछ नहीं होता है नमस्ते दोस्तों आप देख रहे हैं लर्निंग सीरीज सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे मैं हूँ आरजे कार्तिक परसनल फैनेंस जुड़ी बहुत सारी किताबों के बारे में आपने सुना होगा लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी बुक के बारे में बता रहा हूँ जो आपको psychology of money यानि की पैसे का जो मनोविज्ञान है उसको बताती है Morgan Housel ने ये बुक लिखी है और ये बुक जब भी finance की बात आती है personal finance को manage करने की बात आती है तो must read बुक कही जाती है बहुत आसान शब्दों में आपको पांच learnings इस बुक से बताऊंगा जो कि आपको सारी बुक का सार समझा देंगी Morgan Housel के लिखी हुई किताब The Psychology of Money जिसमें धन के मनोविज्ञान के बारे में बहुत डीटेल में बताया गया है हर इनसान का पैसे को ले करके अपना अपना नजरिया होता है कुछ लोग कहते हैं कि पैसा बहुत कुछ होता है कुछ लोग कहते हैं कि money doesn't matter पैसा matter नहीं करता खुशियां matter करती है तो आईए सीखते हैं पाँच बड़ी बातें The Psychology of Money से सबसे पहली learning जो की The Psychology of Money से मैंने सीखिये वो है पैसा बरबाद मत करो अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपको एक खुबसूरत बंगला मिल सकता है या फिर आप 30 लाख रुपे कमा सकते हैं तो बताइए आप क्या चुनना चाहेंगे कुछ लोग कहेंगे कि मुझे बंगला चाहिए कुछ लोग कहेंगे मुझे पैसा चाहिए कई सारे लोग आपसे इस तरीके की सवाल करते होंगे और जब ऐसे सवाल आपके सामने आते होंगे तो आपका दिमाग घूम जाता हुआ क्योंकि पैसा एक ऐसी चीज है जो आपके दिमाग को संशे में कन्फूजन में डाल देता है इस पैसे को समझने के लिए अपने माइंड को समझना भी बड़ा important होता है अगर आपका हाल कुछ ऐसा और आप इस तरीके की सवालों से परिशान रहते हैं तो author ने इस book में किस्सा बताया है वो कहते हैं कि जब मैं अपने college में था तब पैसे कठा करने के लिए waiter का job किया करता था और जिस जगे पर काम करता था वो लास एंजलिस के सबसे महंगे hotel में से एक था एक दिन कहते है मौगन हाउजल की जब मैं अपनी job पर था तो मैंने देखा 21 साल का millionaire वहाँ पर आया हुआ था वो बहुत smart था technology की अच्छी पकड़ थी उसने wifi router का एक ऐसा component तयार किया था जिसके लिए उसे काफी अच्छे पैसे मिले थे उसने बहुत सारे अलग-अलग start-up शुरू किये और उन्हें बेच दिया money management में हाला कि वो खास नहीं था क्योंकि उस लड़के को अपने पैसे की नुमाईश करना, दिखावा करना, शोफ करना बहुत पसंद था जहां भी जाता था अपने साथ में नोटों की गड़ी लेकर के जाता था और waiter को भी कहीं बार tip के नाम पर मोटी नोटों की गड़ी दे जाता था एक बार जब वो एक शॉप पर पहुंचा था दुकानदार ने उसे पैसे के बदले सोने के सिक्के दिये तो आप सूची कि उसने क्या क्या होगा वो समुद्र के किनारे गया और बीच साइड जाकर कि अपने दोस्तों को भी सिक्के दे और कहा चलो फेंकते हैं किसका कितनी दूर जाता सिक्का इस तरही की हरकतें उसने की और एक दिन ऐसा भी आया जब वो एक होटेल के लैम से टकरा गया था और उसकी वैसे वो लैम तूट गई थी लैम तूटने की वैसे जो होटेल मैनेजर था को लग रहा हो कि ये फेक है फर्जी कहानी ऐसा कुछ नहीं है ये सच में हुआ ऐसे लोग होते हैं जो पैसे का दिखावा करते हैं जब पैसा उनकी पास में आ जाता है और एक दिन ऐसा भी आता है जब वो दिवालिया हो जाते हैं इस लड़की के साथ भी एई हुआ पैसे के नशे में इसने अपना सारा पैसा खो दिया क्योंकि इसे घमंड हो चुका था ये दोस्तों के साथ में अपने पैसे को बरबात कर रहा था और वो दोस्त भी जब इसके पास में पैसा खतम हो गया और उसको सेव करना भी ज़रूरी है उसके लिए किसी टेकनिकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं है उसके आपके माइंड सेट की ज़रूरत है एक सफाई करमी जो की सफाई की सफाई का काम करता था उसने पैसे बचाए और धीरे धीरे उसने एक सही जगे पर जो है स्टॉक में इंवेस्ट किया और एक दिन वो करोड़ पती बढ़ गया तो पैसे को लेकर के सबसे इंपॉर्टन बात समझने वाली ये है कि कभी भी पैसा बरबाद मत करो जो हमारे बड़े बुढ़ों ने हमें सिखाया है डूंट वेस्ट मनी दूसरी लर्निंग जो कि मुझे The Psychology of Money इस किताब से मिली है वो है अमीर बनना तो आसान है लेकिन अमीर बने रहना बहुत मुश्किल है और अमीर बने रहना मुश्किल है तो उसमें काफी सारे लोग जो है फेल हो जाते हैं आपने देखे होंगे वो लोग जो बिजनस स्टार्ट करते हैं बड़े अमीर रहते हैं बड़ा शौफ करते हैं और समय बीतने के साथ में फिर वो तूट से जाते हैं अपनी अमीरियत को बरकरार नहीं रख पाते हैं इसलिए अपने करियर में, बिजनस फील में, स्टॉक मार्केट के इन्वेस्टिंग में सक्सेस पाने के लिए सबसे इंपोर्टन बात यह है कि आप लंबे समय तक सर्वाइव करें और इसे समझने के लिए आप समझे वारन बफिट का एक्जांपल जिनके साथ में बहुत सारे इसे इन्वेस्टर्स थे जिन्होंने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किया था लेकिन वारन बफिट की तरह लगातार सक्सेस्फुल नहीं बन पाए क्योंकि वो लंबे समय तक स्टॉक मार्केट में सर्वाइव नहीं कर पाए अमीर बनने के बहुत सारे तरीके होते हैं आप कोई भी काम करके अमीर बन सकते हैं लेकिन अमीर बने रहना बिलकुल वैसा ही मुश्किल काम है जैसे कि successful बने रहना सफलता मिल जाती है आज कल digital के दुनिया में viral कोई भी कभी भी अचानक कहीं से हो जाता है लेकिन viral होते रहना बहुत मुश्किल काम होता है इस मुश्किल काम का secret यह है कि आपको accept करना होगा कि दुनिया में कोई भी चीज हमेशा के लिए नहीं रहती अगर आपके पास में कोई चीज आज है तो उसकी value कीजिए और यह समझ के चलिए कि इस दुनिया में nothing is permanent कुछ भी permanent नहीं है सबकुछ temporary है तो आप बहुत तरीके से सलीके से चलेंगे और आप दुनिया में successful बने रहेंगे यह formula आपको मिल जाएगा जैसे इस book के author Morgan Housel ने कहा कि rich होना और rich बने रहना आसान नहीं है इसी लिए जैसे आज हमारा safe है लेकिन future भी safer है इसकी कोई guarantee नहीं है अगर हमने आज future के लिए कुछ planning नहीं की अगर आप investment plan देख रहे हैं जो कि आपकी savings को maximize करें और future goals जैसे की retirement, बच्चों के education या फिर बच्चों की शादी या फिर आपका कोई भी और financial goal हो तो इन सब के लिए सबसे perfect solution है वो भी guaranteed and tax free maturity benefits के साथ max life guaranteed savings plan max life guaranteed savings plan में आपके पास four flexible options हैं जैसे की lump sum, short term income, long term income और whole life income इसका मतलब कि आप एक साथ सारा पैसा निकाल सकते हैं या फिर अपने goal के according monthly income को plan कर सकते हैं इतना ही नहीं, साथ ही समें मिलता है life cover भी अगर आपको कुछ हो जाता है तो इस प्रोटेक्ट करेंगे आपकी family को इस plan में आपको 12 साल तक हर महीने 16,000 रुपे देने और maturity पर आपको मिलेंगे 1 करोड रुपे terms and conditions अप्लाई तो अब इंतजार किस चीज़ का है शुरू कीज़े अपनी financial freedom की journey max life के साथ इसका link आपको description में मिल जाएगा तीसरी बड़ी learning जो कि इस book से मिलती है no one is crazy, दुनिया में कोई भी मुर्ख नहीं है अगर आपको बहुत साथ लोग ऐसे दिखते हैं जो उनका mind करना चाहरा है कहीं लोग गरीब होते हैं उनको लगता है कि हम emergency के लिए पैसे अरेंग नहीं कर सकते लेकिन अभी जो उसको तो उड़ा लेते हैं अभी तो जीवन को जी लेते हैं तो लोगों का जो attitude है वो पैसे को लेकर के अलग अलग प्रकार का है कहीं सारे लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि पैसों की saving करना हमार ले पॉसिबल नहीं है क्योंकि हम जितना कमा रहे हैं उससे अधा खर्च हो जा रहा है तो इसलिए हम यह सोचते हैं कि जो भी है बस उसको जी लो ऐसे कहीं सारे लोग होते हैं जो बड़ी गाड़ियों के बारे में सोचते हैं, बड़े घर के बारे में सोचते हैं, महेंगे स्कूल के बारे में अटमिशन कराने का सपना रखते हैं तो अगर आपको ये चीज़ें आसानी से मिल चुकी हैं, तो आप उनकी कद्र करना शुरू कीज़ें, क्योंकि ये चीज़ें कहीं लोगों के लिए आज भी एक सपना ही हैं। तो हमारी जो ग्रोथ है, वो इस पर डिपेंड करती है, कि आसपास की जो सिच्वेशन चल रही है, जो हमारे इमोशन चल रहे हैं, उनको हम किस तरीके से मैनेज करते हैं, अपने पैसे को किस तरीके से मैनेज करते हैं, और उसका सही इस्तिमाल करते हैं। जब भी आप शेयर रहें तो आप याद रखी कि किसी ने ओऊ शेयर बेचाएं इसका मतलब कि जब कोई आपको शेयर आप खरीद रहें तो आप उससे सस्ता समझ के खरीद रहें लेकिन दूसरा है इसलिए बेच रहा है क्योंकि उसको महेंगा लाग रहा है कुल मिलागर के कहने का मतलब यह है कि लोगं को हमेशा यही लगता है कि वो बढ़िया डील कर रहे है और हो सकता है कि उस वक्त के लिए वो बढ़िया डील भी हो आज से 20 साल पहले कर किसी ने Amazon के शेड़ ली होंगे तो रहेगा कि पैसा और मिल जाए तो बढ़िया रहे है लेकिन यही दुख का कारण है psychology of money के बारे में बताने के लिए कोल का था कि रज़त गुपता का example देते हैं author केते हैं कि 40 साल की अमर में अनाथ होने के बावजूद एक बड़ी company के CEO बन गये थे 2008 में उनके पास में 100 million dollars थे वो चाहते तो interest income के जरीए bank में पैसा रखा रहता और उसके जरीए ही वो interest income से कुछ और पैसे कमाते लेकिन वो उससे संतुष नहीं थे वो करोड़पती से रपती बनना चाहते थे लालच आ चुका था और उन्होंने ऐसा काम किया जिससे उनकी बर्सों की बनाई जो repetition थी वो मिट्टी में मिल गई board meeting में जो secret information मिलती थी उसे financial profit के लिए बेच देते थे और insider training के गुनहा में उन्हें jail भेज दिया गया रजद गुपता के इस example से author समझाना चाहते हैं कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जुनोंने अपने financial goal को achieve कर लिया लेकिं दूसरा financial goal तुरंट achieve करना चाहते हैं ऐसे लोग रुकते नहीं हैं और इसी चक्कर में लालच कर बैठते हैं और लालच जो है सब कुछ तबाह कर देता है जादा पैसों का लालच पैसा तो कभी भी आपको काफी नहीं लगेगा कभी भी आपको से लागा कि परियाप था आपको लेगा थोड़ी और भूग जो है बचिए तो अगर आप यही सोचते रह जाएंगे दूसरों से अपनी financial growth को compare करने लगेंगे तो इस वक्त की जो शानती है जो इस वक्त का सुकून है उसे खो बैठेंगे और आखरी learning जो कि इस book से मिलती है The Psychology of Money के author Morgan Housel कहते हैं कि luck और risk दोनों भाई-भाई है भागे और जोखिम साथ-साथ चलते हैं हम लोगों के जीवन से जुड़े हुए है एक छोटी सी कहानी वो बताते हैं कि 1968 में जब Bill Gates स्कूल में पढ़ने जाते थे उस समय पूरी दुनिया में उनके जैसे ही 30 करोड स्टूडिंस हाई स्कूल में पढ़ रहे थे भी एक था Bill Gates अपने स्कूल के दोस्त के बारे में बताते हैं कि Kent नाम का एक मेरा दोस्त था जिसने स्कूल छोड़ दिया होता तो आज वो भी मेरे साथ Microsoft का founder होता लेकिन उसने पढ़ाई जारी रखी और साथ में वो mountain climbing के लिए गया और जब वो mountain climbing के लिए गया तो उसकी जान चली गई mountain climbing के लिए लाखों लोग जाते हैं उनमें से किसी एक की जान जाती है और वो शायद केंट निकला रिस्क ली केंट में वो वहाँ गए जो की बड़ा जोखिम भरा काम था उन्होंने किया और वो दुनिया चोड़के चले है जीवन में success मिलने की बीछे बहुत सारे factors होते हैं रिस्क भी होती है लग भी होता है आपकी मेहनत भी होती है इन सारे factors का अगर संतुलन बन जाए तब जाकर कि आपको जीवन में success मिलती है तो अगर आपके पास में पैसा आ चुका है तो आप विनमर बने रखिए और अगर आपके पास में पैसा नहीं आया है तो कोशिश करते रहिए मैं अक्सर आपसे कहता हूँ उपर वाले के आश्रवात के साथ अपनी मेहनत के साथ अपने परिवार के प्यार के साथ कर दिखाओ कुछ जैसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसे